उत्पत्ति अध्याय 35 तब पर्मिश्वर ने याकुब से कहा यहां से कूच करके बेतेल गुजा और वही रहे और वहां पर्मिश्वर के लिए वेदी बना, जिसने तुझे उस समय दर्शन दिया जब तु अपने भाई एसाव के दर से भाग जाता था। तब याकुब ने अपने घराने से और उन सब में से भी जो उसके संग थे कहा तुम्हारे बीच में जो पराय देता है उन्हें निकाल फेको और अपने अपने को शुद्ध करो और अपने वस्तर बदल डालो और आओ, हम यहां से कूच करके बेतेल को जाए, वहां मैं पर्मि से मैं चलता था, उसमें मेरे संग रहा, सो जितने पराय देता उनके पास थे, और जितने कुंडल उनके कानों में थे, उन सभों को उन्होंने याकुब को दे दिया, और उसने उनको उस सिंदूर रुक्ष के नीचे जो शकेम के पास है गाड़ दिया, तब उन्होंने और उनके चारो ओर के नगर निवासियों के मन में परमिशुर की ओर से ऐसा भह समा गया, कि उन्होंने याकुब के पुत्रों का पीछा न किया, सो याकुब उन सब समेथ जो उसके संग थे, कनान देश के लूज नगर को आया, वह नगर बेतल भी कहलाता है, वहां उसने ए एक वेदी बनाए, और उस थान का नाम इल बेतल रखा, क्योंकि जब वह अपने भाई के दर से भागा जाता था, तब परमिशर उस पर वही प्रगट हुआ था, और रिपका की दूद पिलाने वाली घाय दबोरा मर गई, और बेतल के नीचे सिंदूर के रुक्ष के तले उसको मिटी दी गई, और उस सिंदूर का नाम अलोन बक्कुत रखा गया, फिर याकुब के पदनराम से आने के पश्चात, परमिशर ने दुसरी बार उसको दर्शन देकर आशिश दी, और परमिशर ने उसे कहा, अब तक तो तेरा नाम याकुब रहा है, पर आगे को तेर नाम याकुब न रहेगा, तू इसरायल कहलाएगा, सो उसने उसका नाम इसरायल रखा, फिर परमिशर ने उससे कहा, मैं सरवशक्तिमान परमिशर हूँ, तू फुले फले और बढ़े, और तुझसे एक जाती, बरन जातियों की एक मंडली भी उत्पन्न होगी, और तेरे देश में राजा उत्पन्न होंगे, और जो देश मैने इबराहिम और इसहाक को दिया है, वही देश तुझे देता हूँ, और तेरे पीछे तेरे वन्श को भी तूँगा, तब परमिशर उस थान में जहां उसने याकुब से बाते की, उसके पास से उपर चड़ा, और जिस इस थान में परमिशर ने याकुब से बाते की, वहां याकुब ने पत्थर का एक खंबा खड़ा किया, और उस पर अर्ध देकर तेल डाल दिया, और जहां परमिशर ने याकुब से बाती की, उस थान का नाम उसने बेतेल रखा, फिर उन्होंने बेतेल से कुछ किया, और एप्राता थोड़ी ही दूर रह गया था, कि राहल को बच्चा जन्म देने की बड़ी प्रीडा होने लगी, जब उसको बड़ी प्रीडा उठती थी तब धाय ने उससे कहा मत जर, अब भी तेरे बेटा ही होगा, तब ऐसा हुआ कि वह मर गई, और प्रान निकलते निकलते उ बिनोनी रखा, पर उसके पिता ने उसका नाम बिन्यमीन रखा, यो रहल मर गई, और एप्राता अर्थात बेथलहेम के मारग में उसको मिट्टी दी गई, और याकुब ने उसकी कबर पर एक खंबा खड़ा किया, रहल की कबर का वही खंबा आज तक बना है, फिर इसरायल ने कूच किया, और एदेर नाम गुमट के आगे बढ़कर अपना तंभू खड़ा किया, जब इसरायल उस देश में बसा था, तब एक दिन ऐसा हुआ कि रुबेन ने जाकर अपने पिता की रखे ली, बिल्धा के साथ कुकर्म किया, और यह बात इसरायल को मालुम हो गई, याकुब के बारह पुत्र हुए, उनमें से लिया के पुत्र ये थे, अर्थात याकुब का जेठा, रुबेन, फिर शिमोन, लेवी, जहुदा, इससाकार और जबलून, और राहिल के पुत्र ये थे, अर्थात युसूप और बिन्यमेन, और राहिल के लउंडी, बिल्ला क पुत्र ये थे अर्थात दान और नप्ताली और लिया के लंडी जिल्पा के पुत्र ये थे अर्थात गाद और आशेर याकूब के यही पुत्र हुए जो उसने पदनराम में उत्पन्न हुए और याकूब ममरे में जो करियत अर्बा अर्थात हेबरोन हैं जहां इबराहिम और इसाहक परदेशी होकर रहे थे, अपने पिता इसाहक के पास आया। इसाहक की अवस्ता एकसो असी बरस की हुई। और इसाहक का प्रान छूट गया। और वह मर गया और वह बूढ़ा और पूरी आयुका होकर अपने लोगों में जा मिला। और उसके पुत्र एसाव और याकुब ने उसको मिक्ती दी